राजधानी लखनव के चर्चित हिंदू समाज पार्टी के नेता कमलेश दिवारी हत्यकांड के मुख्य गवाह सौराश्ट्र जीत सिंग ने खुद पर जानलेवा हमले का आरोप लगाया है मूल रूप से कुशी नगर निवासी सौराश्ट्र इंद्रा नगर में रहते हैं 18 अक्टूबर 2019 को हुए कमलेश दिवारी हत्यकांड में पुलिस ने सौराश्ट्र को मुख्य गवाह बनाया है उनका कहना है कि गुरुवार रात वो स्कॉर्पियों से रहिम नगर की तरफ से गुजर रहे थे बंधे वाली रोड पर दो गाडियों ने उनका पीछा किया उनकी गाड़ी को ओवर्टेक करके रोका गया और दोकार से करीब दरजन भर लोग उत्रे गाड़ी से उतरते ही उन लोगों ने हमला कर दिया उन्होंने किसी तरह भाग कर जान बचाई जी सर हम उनको मुख के गवा हैं और आभी तक प्रथम रिपोर्ट अमारी दर्ज नहीं की गई यह थाने में आभी तक कोई करवाई नहीं हुआ है कुछ भी नहीं हुआ है अग्यात लोगों ने जो है किया है और साजी एक साजी के ताथ तीन गाड़ियों से 20-30 लोग आया है और उन्होंना हमला किया है और पिस्टल से फारिंग करते हुए गनर का भी पिस्टल शीन लिए और मेरा मुबाईल शीन कर लेके चले गया है इसलुबाबश्या कर दा रहे है जो उनके जो कमलेश्की वाड़ी काहते हारे है उनी लोग आया सर उनी के उपर बस सर गाली नमर हमको याद है यूपी 32-KZ 1040 आपको बता दें कमले शत्यकान में 13 आरोपियों के खिलाफ चार्चिर दाखिल की गई है इनमें शूटर अश्वाख, मोईनुद्दीन, साजिश करता शेख सलीम, राशित पठान, पैजान, आसिम अली, मुहम्मद जाफर सादिक और मददगार नावेद, मौलाना मुफ्ति कैफी, कामरान, रईस, आसिफ और यूसुफ खान है पुलिस ने सभी के एक आतंकी संगठन से जुड़े होने की पुष्टी की थी पंजाब केसरी के लिए लखनाउ से अनिल चैनी की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद